नमस्कार बागवान भाईयों हमारे यूटूब चैनल में आपका स्वागत है आज हम बात करेंगे डार्क बेरोन गाला की डार्क बेरोन गाला UK और एलिवेशन है इस अब बातर सॉफिट अब और उचर्ड यह आप देख सकते हैं डार्क बेरोन गाला इसका जो साइज है इस अलिवेशन बेवी तक हो चुका है इसमें जो भी कलर प्रॉपर नहीं आया है इसका मतलब है कि इसमें जो अभी साइज और इंप्रूव होगा तो हमारी जो और च प्रॉपर जो भी आप गाला लगाएंगे इसमें काफी साइज इशू रहता है अगर आप इससे उपर गाला की खेती करना चाहते है आट अजार फीट तक आप ऐसा गाला लगाईए जिसमें जो है कलर थोड़ा लेट आए क्योंकि इसमें साइज इशू नहीं रहता है जो जो साइज चोटा रहता है क्योंकि वह शुरू में लाल हो जाता है जैसे अपना रेड विलॉक्स है डिलिश्यस में उसमें जो है साइज इशू रहता है इस अलिशन पर तो पहली चीज जो है गाला में गाला को आप थिनी करनी पड़ी है आपको कैसे में हमने सेंपल के दि हमने दो फ्रूट ही रखें लेकिन आपको कैस सिंगल फ्रूट रखना है सिंगल फ्रूट रखना है और दूसरी चीज अगर आप रूट स्टॉक एम नाइन पर काम करें तो इसमें जो है साइज थोड़ा और इंप्रूव हो जाता है मानलो इस अलिवेशन पर यह एक्स्ट और इसमें अच्छी ग्रोथ भी है और बड़ फॉर्मेशन भी इसमें अच्छा है नेक्स्टेर इसमें जो है लगबग एक बॉक्स से उपर उपर फूट आ जाएगा कोई भी बागवान है जो इस अलिवेशन पर गाला लगाना चाहते है तो वही गाला लगाए जिसमें लेट कलर है तो अरली कलर वाला गाला ना लगाए इसमें साइज चोटा रहे है एक तो है डार्क बेरोन गाला यूके और दूसरा है 10 प्लस गाला तिसरा जो अभी होग करेंगे कि यह एक्स्ट्रा स्मॉल तक आ जाए उमीद है कि एक्स्ट्रा स्मॉल तक आ जाए इसको जो है हर्वेस्ट करने के लिए भी 20-25 दिन है इस एलिवेशन पर तो यह गाला ठाट डार्क बेरोन गाला गाला की जो मैर्कट हो काफी अद्धी है इसमें थोड़े आ थोड़े की निशानी शायद इस वजves इंप्रूफ नहीं हुआ है आप देख सकते हैं इसके लीफ्स देख सकते हैं किस तरह से अलेने इसके लेख का वहाए लेकिन आप देख सकते हैं फिरसे में अच्छी घृ बागवन भाइयो आगे की जानकारी के लिए हम हमारे चेनल को सब्सक्राइब करें स्टै रहें जैसे जैसे मारे पास सिमपल आते रहेंगे हमुआ आपके लिए विडियो औस में बनाते रहेंगे और काफी सारे भी जो लगवक हमारे पास जो है सेंपल जो पंद्रा से सोला विराइटी के सेंपल आ चुके हैं बाकि नेक्स्ट रहेंगे तो हम आपको जानकारी बेचते रहेंगे कि किस तरह से इस एलिवेशन पर फूट परफॉर्म कर रहे हैं क्यूंकि लोगर और लोगर एलिवेशन पर छहजार फिट हो गया या 65 फूट हो गया उस एलिवेशन पर तो कोई भी विराइटी अच्छा परफॉर्म करेगी लेकिन हमें देखना है कि पजत्तर सह से उपर उपर आठाजार के आसपास कौन सी विराइटी कैसा परफॉर्मेंस देती है धन्यवाद